नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपको आलू से बनने वाले बहुत ही इजी तरीके से स्नैक्स बना के दिखाने वाली हूँ, जिन्हें आप ग्रीन चटनी या सॉस के साथ नाश्ते में बना के खा सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये स्नैक्स बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन बॉईल किए हुए आलू लिए हैं। तो सबसे पहले अभी हमें इन आलूओं के छिलके निकालने हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इन आलूओं को पूरी तरह से स्मैश कर लेना है। तो यहाँ मैंने आलूओं को पूरी तरह से स्मैश कर लिया है। फिर उसके बाद हमें इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर उसके बाद हमें इसमें दो चम्मच मैदा डालना है और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई हरी धनिया डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच जीरा डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच धनिया बीज पाउडर डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर हमें इसमें आधा कप पानी डालना है और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं और ये डो बन के तैयार हो चुका है। फिर आगे की प्रोसेस के लिए मैंने गैस पे बर्तन रख दिया है। फिर सबसे पहले हमें इसमें तेल डालना है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें, तो मैं इन डिज़ाइन में आलू के स्नैक्स डाल रही हूँ, तो आप अलग-अलग डिज़ाइन में भी ये आलू के स्नैक्स बना सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें गैस को एकदम बारीक रख के दोनों तरफ से ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो हमें गैस को एकदम बारीक रख के इन्हें फ्राई करना है, तभी ये अच्छी तरह से फ्राई होंगे और क्रिस्पी बनेंगे। तो अभी ये एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं। तो अभी ये आलू के स्नैक्स दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो आप इन्हें गर्मा गर्म ग्रीन चटनी या सिर्फ चाय के साथ या सॉस के साथ सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friend watching my video.